नमस्कार दोस्तों मेरा नाम ही यसस देव्यास और मेरे चानल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग बात करने वाले हैं कि पैंट और क्रॉप टॉप के साथ साड़ी को कैसे स्टाइल कर सकते हैं बहुत सारे सेलेबरिटी बहुत बार ये लोग को एक्स्प्लोर कर चुके हैं तो आज हम देखते हैं कि हम और लोग कैसे क्रिएट कर सकते हैं अगर आप लोगों के पास pant और crop top नहीं है तो आप लोग जेगिन्स और blouse का use भी कर सकते हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो useful हो रहा है तो मेरे चनल को like, share और subscribe करना हमत भूलिएगा चली वीडियो शुरू करते हैं पहले हम silpa seti inspired look create कर रहे हैं ये look दिखने में काफी ही आसान है पर इसे बनाते वक्त आपको दो या तीन बातों का ध्यान रखना है जो मैं आप लोगों की शाद शेयर कर रहे हूं सबसे पहले हम बेंगोली साड़ी में जैसे अपना पल्लू set करते हैं वैसे पल्लू set कर लेंगे यहाँ पर अगर पल्लू का length ज्यादा होगा तो हमारी height ज्यादा दिखेंगी तो अगर आप अपनी हाइट ज्यादा दिखाना चाहते है तो पलू का लेंद ज्यादा रख सकते हैं उसके बाद हमारे पास आधा से ज्यादा जो साड़ी बचा हुआ है उसकी हम छोटी-छोटी प्लीट्स बना लेंगे यहाँ पर जो pleats बनानी हैं वो छोटी वाली ही pleats बनानी है छोटी pleats से ही इस साडी का पूरा look उबर के आता है तो एक तो साडी जो है वो हलकावाला चूस करना है और दूसरा pleats जो बनानी है वो छोटी वाली बनानी है और तीसरा most important यहाँ पर हम जो पलू set करेंगे उसी से पूरा look आता है तो जब आप पलू set करें तो पलू हमारा knee के उपर के यानि की west के उपर के पार्ट से cross होना चाहिए तब हमारा जो pen है वो दिखेगा और proper पर जैसा silpa city mem का look आ रहा है वैसा look हमें मिलेगा तो ये दो से तीन बातों का अगर आप लोग धियान रखेंगे तो proper जैसा silpa city mem का look है वैसा ही look आप लोग create कर पाएंगे इस साड़ी के पूरे ही look को final करने के लिए हमें जरूरत पढ़ेगा एक west belt का क्योंकि यहाँ पर उन्हों ने ये जरू look create किया है उसमें blouse में ही एक belt है पर क्योंकि हम यहाँ crop top का use कर रहे हैं तो हम यहाँ पर west belt पहन के बिलकुल ही उनके जैसा एक look create कर सकते हैं अब दूसरा style देखते हैं ये जो style है वो बनाने में काफी यही आसान है वो दिखने में एकदम unique and stylus दिखता है तो इसके लिए सबसे पहले तो सारी का जो end portion है उदर हमें pleats बनाना है अगर आपके पास border वाला सारी है तो जो border जो है वो front में आई उस हिसाब से आपको उसके pleats बनाने है उसे safety bin की मदद से secure करना है और west पे उसे tuck कर देना है उसके बाद हम सबसे पहले तो अपने पलू का length decide करेंगे कि हमें पलू का कितना length रखना है और जब एक बार हमारा पलू का length decide हो जाए तो उसके बाद हमें सारी को पीछे की और ले जाना है और उधर वहाँ पर उसकी pleats बनानी है यहाँ पर हम जो pleats बनाएंगे वो छोटी-छोटी वाली pleats बनाएंगे तो जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे हमें उसकी छोटी-छोटी pleats बना लेनी है पर हमने जो portion आगे से पहले से टक कर रखा है उधर थोड़ा सा portion छोड़ देना है और बाद में इसे हमें बनाना है यानि कि हमें जैसे मैं दिखा रहे हूँ वीडियो में उसे साब से आपको उससे सेट करना है और बाद में उससे पीछे की और टक कर देना है जब इतना प्रोसेस हो जाए तो हम पलू को एक बार और अच्छी तरीके से सेट करेंगे यहाँ पर हम जो पलू को सेफटी पीन की मदद से सिक्योर करेंगे तो थोड़ा सा हलका हलका सा सेट करेंगे क्योंकि हमें नीचे की और यानि कि हमें दोनों ही और थोड़ा सा कौव जैसा पोर्शन चाहिए तब ही यह साड़ी का एक प्रॉपर जैसा हमें लुक चाहिए वैसा दिखेगा तो दोनों ही और हमें टाइट नहीं करना है हलका हलका ही छोड़ देना है और बाद में उसे बैल्ट की मदद से सिक्यूर कर लेना है तो यह पूरा ही हमारा लुक कम्प्लीट हो चुका है यह देखने में काफी अलग और अच्छा लग रहा है तो दोनों में से आपको कौन सा अच्छा लगा वो कॉमेंट सेक्शन में लिखिएगा ज़रूर बाबाई